नमस्कार में साक्षि आप देख रहे हैं मेनस निउस लाइब आज की खास खबर पर एक नजर नाना पटोले की भूमे पुत्र की डिगरी का सच क्या है नाना पटोले का भूमे पुत्र क्यालाने का सच? दिल्ली से प्रकशित होने वाली बिल्ड इंडिया पत्रिका में जुले 2009 में कार्यकारी संपादक इन्हों ने एक आलेख लिखा था जिसमें इन्हें किसानों के मसीहा और भूमे पुत्र की उपादी से नवाजा गया था हमारे चैनल ने जब इसकी इस भूमे पुत्र की उपादी या यू कहे डिगरी की परताल की और उन बिल्ड इंडिया मैक्जिन के कार्या-कारी संपादक से इस विशय में चर्चा की तो उसमें यह साफ हुआ उस आलेग में लिखा गया शब भूमे पुत्र इनके स्थानिय संगटन चावा संग्राप परिशत के कार्यकरताओं ने जनता के बीच में प्रचलित किया हमने संपादप महोदय से सवाल किये जिस पर उन्होंने बताया कि भूमे पुत्र इस शप्त का जिक्रा आखिर उन्होंने अपने आलेख में क्यू किया 2004 की विदानसवा चुनाव में नाना पटो लेख कॉंग्रेस की विदायख हुआ करते थी लाखादूर विदानसवा शेत्र से उस दोर में इन्हें कोई नहीं पैचानता था लेकिन 2008 के शीद सट्र नाकपूर के दोरान इन्होंने कॉंग्रेस की सरकार में ही किसानों की फसलों को कुछी दाम नहीं मिल रहा है यह कहकर अपनी सरकार के खिलाम विरोधि मोर्चा खोल दिया था जिसके चलते विदान भवन परिसर नाकपूर में इन्होंने किसानों के धान की पेंडी जला दी थी जिसके बाद इन पर विदान भवन परिसर की कारवाई भी हुई 2009 के लोगसभा चुनाओं में इन्होंने अपनी पार्टी से गोधिया भंडारा लोगसभा टिकेट की मांग की जिसमें इन्होंने पार्टी के टिकेट ना देने के स्थिती में अपने चावा संग्राम परिसत के कार्या करताओं के भरोसे अपक्स चुनाओ लड़कर दो लाख मत लेकर भाजपा के ही सांसत है चुके शिशुपाल पटेल की जमानत जब करा दी थी जिसकी चलते नाना पटोले उभरते हुए नेता के रूप में चंता के सामने आये और आगामी 2009 के विशान सबाचुनाओ के पहले यह भारतिया जंता पार्टी की शरण में पहुँच गया बिल्ड इंडिया समचापत्रिका के पूर्व कार्यकारी संपादक ने यह भी बताया कि जुलई मा में जब ये लोग सबाचुनाओ हार कर अपने घर में बैठे थे तब इन्होंने संपादक को घर पर बुला कर दिल्ली से प्रकाशित होने वाली इस समाचा पत्रिका में आलेख छपने के लिए मितरता के तोर पर उन्हें बुलाया था और उनसे प्रभावित हो कर ही उस दोर के उनके काम देखकर उन पर इह आलेख लिखा गया था अब जानते हैं नाना पटोले ने किस तरह किसानों की राजनिती करकर अपने आपको किसानों का मसीहा बताया है 2009 के चुनाओं में बापिस यह भाजपा के विदायक तो बने लेकिन फास साल में इन्होंने कितनी किसानों की लड़ा या लड़ी जो कि किसानों के हित्मिथा हाली में इन्होंने फिर से कॉंग्रेस का दामन थामा है और नागपूर के लोगसभा शेटर से नितिन गड़करी के खिला जुनाओं की रननिती में भूमेपूत्र के नाम से ही इन्होंने आपने आपको नापपूर की जन्ता को गुम्रा करकर भूमेपूत्र का प्रचार करते हुए नजर आ रहे है किसानों की समस्याओं को सामने करकर इन्होंने केवल और केवल आपने राजनिती भविश्य को सुधारने का प्रयास किया है यहाँ है ना ना पटोले के भूमे पुट्र डिगरी का सच MNS News Live की ख़बर देखने के लिए आज ही फ्लेश डोर से MNS इन्थी आप डाउनलोड करें और इस चैनल को लाइक सब्स्राइबर शेय करना ना भूले तब तक के लिए धन्यवाद